नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C KUSUM NET CLASSES में। तो वैसे साथी जो हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन का बटन जरूर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एनटीए के द्वारा आए हुए नए नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें बताया गया CSIR UGC NET JUNE 2020 के आ, आंसर शीट के बारे में। यानी कि जिन लोगों ने सीएसआईआर का जो यूजीसी नेट का जून का एग्ज़ाम दिया था, उनका आंसर शीट आ चुका है, आंसर की आ गया है, आप आंसर मिला सकते हो। उसके साथ साथ आपको समय दिया गया है, आप क्लेम भी कर सकते हैं। तो आइए बारी बारी से देखते हैं क्लेम करने का क्या प्रोसेस है और आप आंसर की कहाँ से देख सकते हैं। आंसर की देखने के लिए आप जा सकते हैं C S I R dot net dot N T A dot N I C dot in पे आप यहाँ पर देख सकते हो वेबसाइट का नाम, और आप यहाँ से जाएंगे और जो कि जो एग्ज़ाम 19, 21 और 26 नवंबर को हुआ था और 30 नवंबर को, उन सभी एग्जामिनेशन का जो PROVISIONAL ANSWER KEY है वह अपलोड कर दिया गया है। तो आप यहाँ से आंसर मिला लें और यदि आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट है तो आप एनटीए के पास क्लेम कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक अलग प्रक्रिया से गुजरना होगा और हो सकता है कि आपको पैसा भी देना हो। तो आप देखिए, इन्होंने लिखा है कि आप the facility will be available from three, यानी कि 3 दिसंबर से लेकर के 5 दिसंबर तक, ठीक है, 3 दिसंबर से लेकर के 5 दिसंबर तक आप क्लेम कर सकते हैं। तो आपके पास कल तक समय है, आप इसको क्लेम कर लीजिए। यदि आपको लगता है कि कोई सवाल गलत है और उसमें एनटीए ने आंसर गलत दिया है तो आप उसको क्लेम कर सकते हैं। प्रोसेस क्या होगा क्लेम करने का, सबसे पहले वेबसाइट पे जाएं, एप्लीकेशन नंबर लिखें, डेट ऑफ बर्थ और सिक्योरिटी पिन, लॉगिन कर लें। उसके बाद क्वेश्चन पेपर देखें, उसके साइड में राइट साइड में आपको रहेगा click to view challenge answer key, आप उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर क्वेश्चन आईडी के माध्यम से आप आ, क्लिक कीजिएगा और देखिएगा एनटीए का कौन सा आंसर है और आपका करेक्ट आंसर कौन सा है आपके अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर आप क्लेम करेंगे, उसके बाद लिख लेंगे सेव योर क्लेम, सेव कर लेंगे। उसके बाद ऑप्शन आईडी याद रखेंगे आप, याद क्या रखना, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। और जितने भी डॉक्यूमेंट्स यानी कि जो सवाल जिस पे आपने क्लेम किया है उसको आप एक पीडीएफ मोड में हमेशा अपने पास रखिएगा आगे के आ, सुविधा के लिए, ठीक है। एंड सेव योर क्लेम करने के बाद आपको फ़ी पे करना है और ध्यान रखना है कि फ़ी इन्होंने बहुत ज़्यादा लिया है, चूँकि इतना ज़्यादा फ़ी नहीं होना चाहिए था, बट किया क्या जा सकता है, एनटीए का अपना मनमानी चलता है यहाँ पर। उन्होंने देखिए कहा है कि select mode of payment and pay your fee 1000 for each question, यानी कि एक क्वेश्चन पर आपका डाउट है कि इसका आंसर इन्होंने गलत दिया है तो आपको 1000 रुपया पे करना होगा, जो कि मेरे हिसाब से ज़्यादा है। एक कॉमन बच्चा अफोर्ड नहीं कर सकता है, बिकॉज कि अब मान लो कि आपको 10 क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आपको 10,000 रुपये ऐसे ही लग जाएंगे। इसलिए यदि आप क्लेम करना चाहते हैं, बिल्कुल कॉन्फिडेंट है तो आप क्लेम कीजिए, अदरवाइज़ करने की आवश्यकता नहीं है। 5 तारीख को शाम में फाइनल आंसर की भी आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए पाँच तारीख को प्रोबेबली आ जाना चाहिए, ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया कि पाँच को आ जाएगा, लेकिन पाँच को आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो फिर अगले वीडियो में मिलेंगे एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करना और लोगों के साथ शेयर जरूर करना। Thank you very much to join me, bye bye, take care.